जो उड़ना है तुझे ऊंचा, परों को खोल के रख। कसौटी वक्त की है, हौसलों को तोल के रख।
Good evening all of you. आप सभी कैसे हैं, ज़रूर साझा करें। आज हम लोग जनवरी माह के वीकली थर्ड क्लास देखेंगे, जो कि आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इससे पहले आपको पीछे वीकली वन और टू जनवरी का मिलेगा, तो आप सभी उसे भी देखें। और जो लोग डेली CURRENT AFFAIRS फॉलो किए होंगे तो उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप सभी जो है वो लाइव चैट में प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर करें। इससे आपको पता चलेगा कि डेली करंट आपको कितना जो है वो आप देखे हैं, कितना आप वहाँ से कैच किए हैं, तो उसका आकलन आप WEEKLY CURRENT में करें। तो सभी लोग जुड़े, जितने लोग हैं वो सभी लोग जुड़े। थोड़ा सा आज लेट हो गया कुछ कारणवश, तो सभी लोग जुड़े और पहले सभी लोग वीडियो को शेयर करें, शेयर करें और उसके बाद सभी लोगों को जोड़ें और सभी लोग लाइव चैट में कमेंट करें। जितने लगभग पचास प्लस क्वेश्चन है आपका जनवरी वीकली में, तो सभी लोग इसका जो है वो प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर करें। तो उम्मीद करता हूँ कि सभी लोग जुड़े होंगे। नहीं जुड़े हैं तो जल्दी सभी लोगों को जोड़िए और शेयर कीजिए। अगर नए हैं तो प्लीज़ क्लास को सब्सक्राइब करिए या फिर सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करें, शेयर करते रहें। और आज हम लोग पिछले पूरे वीक के आपका जो है स्पेशल CURRENT AFFAIRS जो है वो बुलेट सीरीज का सारा क्वेश्चन देखेंगे इसी वीडियो में। तो पिछले ए वन वीक का करंट हम लोग पूछ जो है इसमें रिकॉल कर लेंगे। तो आप सभी जो है शेयर करें और सभी लोग रेडी हो जाएं, सभी लोग रेडी हो जाएं और उसके बाद सभी जो है वो इस क्वेश्चन को देखें और इसका आंसर करें। जितने लोग हैं सभी लोग आंसर करें। उम्मीद करता हूं कि सभी लोग रेडी होंगे। चलिए शुरू करते हैं। आज का एक नंबर क्वेश्चन है। एक नंबर क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे भारत का उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार डिप्टी एनएसए नियुक्त किया गया है। तो हम लोग पीछे देखे थे कि अभी हाल ही में जो है वो भारत के नए जो है वो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है। तो इसका आंसर आप सभी करें। पंकज कुमार सिंह, अजीत डोभाल, राजनाथ सिंह, दिलीप कुमार। तो इसका आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर करें। इसका आंसर जो है वो हो जाएगा आपका एक नंबर पंकज कुमार सिंह। पंकज कुमार सिंह उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किए गए हैं, जबकि अभी हमारे देश के जो है वो सुरक्षा सलाहकार जो हैं वो एनएसए जो हैं अजीत डोभाल हैं। तो ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन को। देखिए आज के क्वेश्चन में सिर्फ हम आंसर ही बताते हैं आज के क्लास में। पिछले जो डेली CURRENT AFFAIRS सीरीज चलता है उसमें पूरा डिटेल से देखते हैं। तो जो है वो पूरे डिटेल से जानने के लिए आप डेली फॉलो करें। उसके बाद आकर यहाँ एक सेट के तौर पर लगाएं कि हम जो कुछ देखें उसमें मैं मेरा कितना सही है, तो अपने आप को आकलन कर लेंगे। तो इसलिए सभी लोग जोड़े और डेली वाला फॉलो करते रहें। इसके अलावा वीकली वाला जो भी जाता है उसमें आप टेस्ट लगाएं और जब भी आप बैठें दस दिन पंद्रह दिन पर तो पूरे वीकली को रिकॉल करें। प्रत्येक संडे को कोशिश करें कि पिछले दो तीन वीकली है उसे देख लें। इससे क्या होगा कि आपका पूरा करंट रिकॉल होते चला जाएगा, आपको थोड़ा सा भी एग्जाम में करंट से डर नहीं लगेगा। तो इसलिए आप सभी फॉलो करें। दो नंबर क्वेश्चन है कि हाल ही में गुएन जुआन फुक का किस देश के राष्ट्रपति हैं जो भ्रष्टाचार विरोधी अभियान के बीच इस्तीफा दे दिए हैं? तो अभी हाल ही में जो है वो गुएन जुआन फुक ने अब राष्ट्रपति पद से इस्तीफा दिए हैं, ये किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो इसका आंसर कमेंट करें आप सभी, इसका आंसर कमेंट करें। इसका आंसर हो जाएगा आपका एक नंबर वियतनाम, वियतनाम इसका आंसर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। तीन नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने किसे वैश्विक आतंकवादी घोषित किया है? तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के द्वारा किसे वैश्विक आतंकवादी घोषित किया गया है? इसका आंसर क्या होगा? एक नंबर ऑप्शन है अब्दुल रहमान मक्की, सेकंड है अब्दुल रशीद, थर्ड है सुलेमान ख्वाजा, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एक नंबर अब्दुल रहमान मक्की। अब्दुल रहमान मक्की जो कि पाकिस्तान के हैं, इसे ही संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने वैश्विक आतंकवादी घोषित किया है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री मोदी ने किस शहर में सांसद खेल महाकुंभ के दूसरे चरण का उद्घाटन किया? तो प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा सांसद खेल महाकुंभ के दूसरे चरण का उद्घाटन कहाँ से किया गया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पीछे हम लोग देख चुके हैं, तो ध्यान रखेंगे इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी कहाँ से किए। एक नंबर ऑप्शन है विदिशा, सेकेंड है बस्ती, थर्ड वाराणसी, फोर्थ हुबली। तो इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा बस्ती उत्तर प्रदेश से किया गया है। तो ध्यान रखिएगा बस्ती, जो कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रधानमंत्री ने इसका उद्घाटन किया था। तो उम्मीद करता हूं कि सभी क्वेश्चन आप सभी का क्लियर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है पांच नंबर के उत्तर प्रदेश के अमेठी में कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में कला श्रेणी को इक्के दो सौ तीन असॉल्ट राइफल का निर्माण शुरू हुआ। ये भारत और किस देश के बीच एक ज्वाइंट वेंचर है? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इक्के दो सौ तीन असॉल्ट राइफल, इसका उत्पादन जो है वो मार्च, मार्च तक होगा और पहला खेप जो है वो भारतीय सेना को सौंप दी जाएगी। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। इस यह जो है भारत और रसिया का एक ज्वाइंट वेंचर है, तो ध्यान रखना है भारत और रसिया। नेक्स्ट प्रश्न है छः नंबर क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे कि वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले भारतीय कौन बने। काफ़ी चर्चा में ये क्वेश्चन रहा है, उम्मीद करता हूं कि आप सभी इसका सही आंसर करेंगे कि वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले भारतीय कौन बने। एक नंबर है रोहित शर्मा, सेकेंड है वीरेंद्र सहवाग, थर्ड नंबर ईशान किशन और फोर्थ शुभमन गिल। तो वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले पांचवें भारतीय आपके बने हैं शुभमन गिल ध्यान रखेंगे, पांचवें भारतीय यहाँ जो है वो आप नोट करेंगे, पांचवें भारतीय जो है वो शुभम गिल बने हैं, पांचवें भारतीय, तो ध्यान रखना है। और सबसे युवा बने, जो कि ईशान किशन इनसे पहले थे, तो सबसे युवा भी बने अभी तक जो है वो भारतीय में अगर हम बात करते हैं तो सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग, रोहित शर्मा और ईशान किशन के बाद शुभमन गिल पांचवें भारतीय बने हैं, तो ये ध्यान रखना है आपको। रोहित शर्मा के नाम जो है वो तीन दोहरा शतक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत पहली हेल्थ वर्किंग ग्रुप मीटिंग का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत हेल्थ वर्किंग ग्रुप कमेटी का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो आपको पता है कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता इस बार भारत कर रही है, तो भारत के में जो अध्यक्षता हो रही है उसकी पहली health working group committee group meeting का आयोजन किस शहर में हो रहा है? तो ध्यान रखेंगे इसका आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, तिरुअनंतपुरम। तिरुअनंतपुरम में इसका जो है वो आयोजन हो रहा है, तो ये ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस भारतीय अमेरिकी को Martin Luther King Grand Parade special award से सम्मानित किया गया है? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे कि जो है किस भारतीय अमेरिकी को Martin Luther King Grand Parade special award से सम्मानित किया गया। ऑप्शन है हरमीत कुमार, कृष्णा वविलाला, सी नंबर है रोहित खन्ना और डी इनमें से कोई नहीं। तो अभी हाल ही में यह जो है वो कृष्णा वविलाला को दिया गया है, तो ध्यान रखना है आपको, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस संस्था ने ग्रामीण स्वास्थ्य सांख्यिकी रिपोर्ट जारी किया है? तो किस संस्था के द्वारा ग्रामीण स्वास्थ्य सांख्यिकी रिपोर्ट जारी किया गया? एक नंबर ऑप्शन है स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, सेकेंड है नीति आयोग, थर्ड है विश्व स्वास्थ्य संगठन, डी इनमें से कोई नहीं। तो ministry of health and government of India के द्वारा ये रिपोर्ट जारी किया गया है, तो ध्यान रखेंगे। अभी स्वास्थ्य मंत्री की बात करें तो देश के अंदर स्वास्थ्य मंत्री जो हैं वो मनसुख मांडविया है, ये पॉइंट को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत और किस देश के विशेष बलों के बीच पहला सैन्य अभ्यास चक्रवात वन का आयोजन हाल ही में उदयपुर में करने की घोषणा की गई। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि जो है किस देश के बीच चक्रवात वन का आयोजन किया जाएगा। ऑप्शन एक है मिस्र, सेकेंड है गुयाना, थर्ड है इजराइल और डी इंडोनेशिया। तो यह आयोजन जो है भारत और मिस्र के बीच होगा, जो कि पहला जो है वो सैन्य अभ्यास है चक्रवात वन। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये आपका 75 साल जो है वो राजनयिक संबंध पूरे हुए हैं, इसलिए जो है वो आपका दोनों देशों के बीच जो है इसका आयोजन किया जा रहा है। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के अतिथि देश की भी बात करते हैं तो मिस्र ही है। तो ये सारे पॉइंट को आपको ध्यान रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आपका जो है वो ये एक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो था उसमें ध्यान रखना है कि इसका बैठक जो है वो दावोस में हुआ था। इसमें आपका जो है कुछ महत्वपूर्ण बिंदु थे, इसे आप ध्यान रख लेंगे।
कि आर्थिक मंच के द्वारा जो है वो दावोस स्विट्जरलैंड में ये बैठक हुई थी, तिरपनवीं बैठक थी, ये पॉइंट ध्यान रखना है। थीम इसका ध्यान रखना है आपको कि cooperation in a fragment world, और प्रमुख पॉइंट था बहु संकट के वर्ष यूक्रेन में जारी युद्ध, the climate crisis और बढ़ता खाद्य संकट महत्वपूर्ण जो है इसका पॉइंट था। डिजिटल सितारों के प्रतिनिधित्व मंडल में प्राजक्ता कोहली शामिल थी, ये भी ध्यान रखना है आपको। और इसी में जो है ऑक्सफोर्ड इंटरनेशनल के एक रिपोर्ट में बताया गया था कि भारत में एक परसेंट अमीरों के पास चालीस परसेंट संपत्ति है और वहीं नीचे से पचास परसेंट आबादी के पास कुल संपत्ति का तीन परसेंट है, तो कितना बड़ा आय में असमानता था, ये सारे चीज़ को हम लोग देखे थे पिछले वीडियो में, तो आप सभी जो इसे ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्टार्टअप दिवस मनाया जाता है, तो स्टार्टअप दिवस कब मनाई जाती है, ध्यान रखेंगे। हर वर्ष जो है वो आपका स्टार्टअप दिवस कब मनाई जाती है, तो ध्यान रखेंगे इसका आंसर हो जाएगा आपका सोलह जनवरी। सोलह जनवरी को स्टार्टअप दिवस मनाई जाती है, हर वर्ष सोलह जनवरी को स्टार्टअप दिवस मनाई जाती है, यह ध्यान रखना है। वही दस से आपका सोलह जनवरी तक स्टार्टअप वीक मनाई जाती है, तो ये सारे पॉइंट को ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस कंपनी ने अगले पाँच वर्ष के लिए महिला आईपीएल के मीडिया अधिकार को नौ सौ इक्यावन करोड़ में खरीद लिया? तो इस बार महिला आईपीएल का आयोजन होने वाला है, ध्यान रखेंगे। और इसमें जो है वो अगले पाँच वर्ष के लिए महिला आईपीएल के मीडिया अधिकार को नौ सौ इक्यावन करोड़ में किसने खरीदा है, तो ध्यान रखेंगे वाईकॉम एटीन के द्वारा खरीदा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा वाईकॉम एटी, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में 5G तकनीक लागू करने वाला पहला आकांक्षी जिला कौन बना है? तो 5G तकनीकी लॉन्च करने वाला भारत का पहला आकांक्षी जिला कौन बना है, तो ये ध्यान रखना है आपका, इसका आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन है इंदौर, सेकेंड है विदिशा, थर्ड है भोपाल। तो इसमें से कौन सा जिला जो है वो आकांक्षी जिला बना है, तो ध्यान रखेंगे इसका आंसर जो है मध्य प्रदेश के विदिशा हो जाएगा, तो मध्य प्रदेश के विदिशा ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है कि कौन से देश अपने पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर भारत के पहले पीएम जे एल नेहरू यानी कि जवाहरलाल नेहरू के चित्र सहित डाक टिकट जारी करेगा? तो कौन सा देश जो है अपना पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना मना रही है और उसने जो है हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू सहित जो है उनके चित्र के सहित जो है भारत का एक डाक टिकट जारी करेगा, तो वो कौन सा देश है? ऑप्शन नंबर एक है भूटान, सेकेंड है नेपाल, थर्ड है फिजी, फोर्थ है श्रीलंका। तो यह जो है डिसीजन श्रीलंका के द्वारा लिया गया है, तो ध्यान रखेंगे इसका आंसर हो जाएगा श्रीलंका। अगला क्वेश्चन है कि किस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक ने किसान पुष्पक योजना के तहत गरुड़ एयरो स्पेस के साथ साझेदारी की है? तो किस सार्वजनिक क्षेत्र की बैंक है जो किसान पुष्पक योजना, तो यानी कि उसी का किसान पुष्पक योजना है और उसने जो है उसी योजना के तहत गरुड़ एयरो स्पेस के साथ एक साझेदारी की है। ऑप्शन नंबर एक है Punjab National Bank, United Bank of India और Canara Bank, State Bank of India. तो इसका जो है ये भागीदारी की है आपका यूबीआई, ध्यान रखना है, यूबीआई के द्वारा आपका भागीदारी की गई है, तो ध्यान रखना है आपको।
चलते हैं आगे। आपके लिए एक लाइन, हार तो वो सबक है जो आपको बेहतर होने का मौका देगी। तो बिल्कुल अगर हम जो है हारते हैं तो उसी हार से हम सीखते हैं और एक दिन ऐसा होगा कि हम बेहतर करेंगे। तो इस तरह से आपको हार से घबराना नहीं है, आपको सीखना है और आप बेहतर कर सकते हैं। तो हार से कभी भी आपको नहीं घबराना है, ध्यान रखेंगे। और इस तरह से जो है आप सीखते चलें और एक दिन आप जो है वो बेहतर होंगे। तो बेहतर होंगे तभी जब आप हार हारेंगे और हार से आप सीखेंगे। अब ये नहीं कि आप हार रहे हैं उससे आपको कोई मतलब नहीं है, तो फिर इस तरह से आप बेहतर नहीं कर सकते हैं। आप हार से सीखने की कोशिश करें और सीखते रहेंगे तो फिर आप बेहतर कर सकते हैं। तो यहीं तक जो है वो आपको कोशिश करते रहना है, देखिएगा कि आप बेहतर होंगे। और बाकी के क्लास को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर आप सभी करते रहें, जितने हो सके सभी लोगों को लाइव चैट में जोड़ें और सभी लोग लाइव चैट में क्वेश्चन करें, इससे काफ़ी फ़ायदा होगा आप लोगों को। अगला क्वेश्चन है सोलह नंबर के, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने चिकित्सा आपूर्ति हेतु घोषणा किया। तो विभिन्न देशों में जो है चिकित्सा प्रोवाइड करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा कौन सी जो है वो किसका घोषणा किया गया है? तो आरोग्य मैत्री, आरोग्य काल आयोग, आयात। तो ध्यान रखेंगे इसका आंसर हो जाएगा आरोग्य मैत्री। आरोग्य मैत्री के तहत जो है विभिन्न देशों को चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। तो काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है, ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सत्रह नंबर कि हाल ही में दुनिया के सबसे खूबसूरत महिला कहे जाने वाली अभिनेत्री और फोटो जर्नलिस्ट जीना लोलोब्रिगिडा का निधन हो गया। इनका संबंध किस जो है वो किस देश से है? तो ध्यान रखेंगे इनका संबंध जो है वो किस देश से है। एक नंबर ऑप्शन है अमेरिका, सेकेंड है इटली, थर्ड है फ्रांस, डी इनमें से कोई नहीं। तो इनका संबंध ध्यान रखना है कि इटली से है, तो इटली इसका आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन है कि देश में मौसम के गतिविधियों पर नजर रखने वाली डॉपलर वेदर रडार की संख्या 2023 में कितनी है? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सरकार के द्वारा जो है वो डॉपलर वेदर रडार की संख्या बढ़ाई जा रही है ताकि जो है विभिन्न घटनाएं अगर जो है होती है आंधी तूफान से रिलेटेड तो इसकी जो है सूचना मिल जाए सभी जगह। तो इसके लिए रडारों की संख्या बढ़ाई जा रही है और अभी वर्तमान में रडारों की संख्या बढ़कर जो है वो थर्टी सेवन हो गई है, ध्यान रखना है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका थर्टी सेवन। अगला क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में संयुक्त राष्ट्र संघ ने बिहार के किस योजना की प्रशंसा की है? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, खासकर जो है बिहार के जो भी एग्जाम की आप तैयारी करते हैं तो उसके लिए कि अभी हाल ही में संयुक्त राष्ट्र संघ ने बिहार के किस योजना की प्रशंसा की है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका गंगा जल आपूर्ति योजना। गंगा जल आपूर्ति योजना की जो है वो संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा प्रशंसा की है, किया गया है। तो ये पॉइंट को आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कोल्लम को देश का पहला पूर्ण संवैधानिक साक्षरता जिला घोषित किया गया है। कोल्लम को ध्यान रखना है, कोल्लम को जो है वो पूर्ण संवैधानिक साक्षरता जिला घोषित किया गया। यह भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ध्यान रखेंगे कोल्लम जो है वो आपका कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु। तो कोल्लम एक केरल का जिला है, ध्यान रखना है, और यही भारत का पहला पूर्ण संवैधानिक साक्षरता जिला घोषित किया गया है इसे, तो ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वतंत्र भारत के पहले एथलीट जिनके सम्मान में गूगल ने डूडल बनाकर सम्मानित किया, तो वो कौन है? तो ध्यान रखना है कि जो है पहले एथलीट थे जिन्होंने उन्नीस सौ बावन के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में ओलंपिक पदक जीतने वाले स्वतंत्र भारत के पहले एथलीट थे, जिन्हें पॉकेट डायनेमो के नाम से जाना जाता है। तो ध्यान रखेंगे पॉकेट डायनेमो के नाम से जाने जाते थे और वह व्यक्ति हैं, ध्यान रखना है आप सभी को, खसाबा दादा साहब जाधव। खसाबा दादा साहब जाधव जिनके सम्मान में गूगल ने डूडल बनाकर सम्मानित किया है, तो ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के किस राज्य सरकार ने ऐलान किया कि ज़्यादा बच्चा पैदा करने पर इनाम दिया जाएगा? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि वहाँ पे प्रजनन दर काफ़ी घट गई है, जिसके वजह से जो है वो वहाँ के मुख्यमंत्री के द्वारा घोषणा किया गया कि ज़्यादा बच्चा पैदा करने पर उन्हें इनाम प्रदान किया जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर, डी नंबर यानी कि सिक्किम के मुख्यमंत्री के द्वारा यह घोषणा किया गया कि ज़्यादा बच्चा पैदा करने पर इनाम दिया जाएगा। तो ये पॉइंट को ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस संस्था ने वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2023 जारी किया? तो किस संस्था के द्वारा जो है वो वैश्विक जोखिम रिपोर्ट जारी किया गया? ऑप्शन नंबर एक है विश्व बैंक, सेकंड है आईएमएफ, थर्ड है आईडीबी और फोर्थ है विश्व आर्थिक मंच। तो विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जो है वो वैश्विक जोखिम रिपोर्ट जारी किया गया है, ध्यान रखेंगे वैश्विक जोखिम रिपोर्ट जो है विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया गया है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में हुआ था और मुख्यालय इसका कोलोगनी स्विट्जरलैंड में है, तो ध्यान रखना है आप सभी को। तो ये सारे पॉइंट आपके लिए महत्वपूर्ण है, तो आप ध्यान रखेंगे सारे पॉइंट को। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के किस राज्य में डॉट फेस्ट फेस्टिवल का आयोजन किया गया? तो कभी-कभी एग्जाम में फेस्टिवल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो डॉट फेस्ट फेस्टिवल का आयोजन भारत के किस राज्य में किया गया? तो ध्यान रखेंगे इसका आंसर जो है आपका हो जाएगा एक नंबर ओडिशा। ओडिशा इसका आंसर हो जाएगा। देखिए सभी लोग आंसर करते रहें, इससे क्या होगा कि आप सभी को फायदा होगा, इसलिए सभी लोग मिलकर आंसर करते रहें। क्वेश्चन है 25 नंबर कि किस फिल्म ने क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड 2023 में बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज फिल्म का अवार्ड जीता है? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, उम्मीद करता हूं कि इसमें जो है सभी लोगों का आंसर सही होगा कि जो है अभी खासकर जो है वो अभी जो है प्राइज का दौर चल रहा है किस मूवी के लिए, तो ध्यान रखेंगे ये सभी अवार्ड जो है अभी आर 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 को ही मिल रहा है, तो इसलिए आर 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 काफ़ी चर्चित मूवी है। तो ध्यान रखेंगे कि 2023 में बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज फिल्म का अवार्ड जो है आर आर को दिया गया है, ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है भारत के जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत थिंक ट्वेंटी बैठक का आयोजन किया जा रहा है। तो जी ट्वेंटी का बैठक जो चल रहा है उसमें थिंक ट्वेंटी का बैठक कहाँ पे संपन्न हो रही है, ध्यान रखेंगे। तो थिंक ट्वेंटी का बैठक जो है वो आपका भोपाल, इसका आंसर हो जाएगा, भोपाल में आयोजन हो रहा है, तो ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि वरुण एक्सरसाइज के इक्कीसवें संस्करण की शुरुआत वेस्ट कोस्ट पर हुआ या भारतीय नौसेना और किस देश के बीच अभ्यास है? तो ध्यान रखेंगे कि वरुण एक्सरसाइज भारत और किस देश के बीच संपन्न हुआ, जो कि वेस्ट कोस्ट पे हुआ है। तो ये भारत और फ्रांस का एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है, ध्यान रखना है, भारत और फ्रांस के बीच, तो ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि बिहार के नए महाधिवक्ता बनाए गए कौन? तो बिहार के नए महाधिवक्ता कौन बने हैं, इसका आंसर आप सभी को करना है कि बिहार के नए महाधिवक्ता ऑप्शन नंबर एक है ललित किशोर, सेकेंड है रामबालक महतो, थर्ड है पिक्के शाही और डी इनमें से कोई नहीं। तो बिहार के नए महाधिवक्ता जो है वो पिक्के शाही बने हैं, ध्यान रखेंगे। आपका आंसर हो जाएगा पिक्के शाही। इससे पहले जो है वो ललित किशोर थे, जिनके जगह पर पिक्के शाही बिहार के नए महाधिवक्ता बनाए गए, तो ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है कि पचहत्तरवीं थल सेना दिवस कब मनाई गई? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि थल सेना दिवस ध्यान रखेंगे 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को फील्ड मार्शल के एम करियप्पा भारतीय सेना के पहले प्रमुख बने थे। इसी उपलक्ष्य में हर वर्ष भारतीय थल सेना दिवस 15 जनवरी को मनाई जाती है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर 15 जनवरी। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को जो है वो समझ में आ रहा होगा और सभी लोग सही आंसर कर रहे होंगे। तो इसी तरह से सभी लोग कमेंट करते रहें, सभी लोग जो है प्रत्येक आंसर का कमेंट करें, इससे आपका पूरा करंट क्लियर होगा। डेली CURRENT AFFAIRS को फॉलो करें और वीकली में आकर अपने करंट को रिकॉल करें। आपके लिए काफ़ी बेहतर से बेहतर कंटेंट लाता हूं ताकि आप बेहतर कर सकें। आपके लिए सारा सुविधा इस चैनल पे उपलब्ध है। Special geography series, special polity series, daily current series, weekly current, तो इतना मेहनत आपके लिए करता हूं ताकि आप बेहतर कर सकें। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी जो है अपने समय का 100% यूटिलाइज कर रहे होंगे और अगर करेंगे 100% यूटिलाइज तो आपको बेहतर आउटपुट मिलेगा और इस तरह से आप बेहतर कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी बात को समझते होंगे, नहीं समझते होंगे तो कोशिश कीजिए आज से जो है अपने समय का 100% यूटिलाइज करें ताकि आपके लिए बेहतर हो सके। आइए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। 31 नंबर प्रश्न है कि इकहत्तरवें मिस यूनिवर्स 2022 के विजेता कौन बनी है? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप लोग जो है जरूर इस क्वेश्चन का आंसर करें। इकहत्तरवें मिस यूनिवर्स कौन बनी है? तो एक नंबर है Harnaaz Sandhu, B number R'Bonney Gabriel, third है अमांडा डुडामेल और डी नंबर दिविता राय। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर आरवनी ग्रेवियल, जो कि यूएसए के हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका के हैं और इन्हें 2021 के जो विजेता हरनाज संधू थी उन्होंने ही ताज पहनाई थी। तो ध्यान रखेंगे पिछला है हरनाज संधू जो कि भारत के थी और इस बार अमेरिकी, अमेरिकी आरवनी ग्रेवियल विजेता बनी। वही रनर में अमांडा डुडामेल रही थी और भारत की तरफ से जो है दिविता राय शामिल हुई थी जो कि 16वें स्थान पर रही थी। तो ये सारे पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के किस राज्य में स्कूलों में अब शिक्षक को सर या मैडम की जगह टीचर कहकर बुलाएंगे? तो काफ़ी महत्वपूर्ण डिसीजन जो है सरकार के द्वारा लिया गया था कि लिंग असमानता को कम किया जाए, दूर किया जाए, इसके लिए जो है वो सर या मैडम की जगह पर टीचर कह के बुलाएंगे। तो यह डिसीजन जो है केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन के द्वारा लिया गया है, तो ध्यान रखेंगे, इसका आंसर हो जाएगा आपका केरल। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दुनिया की पहली डिजिटल पार्टी कौन बनी है? तो उम्मीद करता हूं कि इसका आंसर आप सभी लोग सही करेंगे, क्योंकि फोटो देखकर ही पता चल गया होगा कि दुनिया की पहली डिजिटल पार्टी कौन बनी। तो बिल्कुल इसका आंसर आपका एक नंबर बीजेपी हो जाएगी, भारतीय जनता पार्टी। इसने एक सरल ऐप विकसित किया है, ध्यान रखेंगे, संगठन रिपोर्टिंग एंड एनालिसिस, इसी के नाम पर जो है वो आपका बूथ स्तर तक पदाधिकारियों के डाटा अपलोड किया गया है ताकि एक क्लिक में सभी पदाधिकारियों तक सूचना प्रोवाइड किया जाए। तो दुनिया की सबसे बड़ी डिजिटल डिजिटल पार्टी जो है वो भारतीय जनता पार्टी बनी है, जिसकी स्थापना 6 अप्रैल 1980 को हुई थी। और अभी वर्तमान में केंद्र में इसी पार्टी की सरकार है जिसमें नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री है, तो अभी भारतीय जनता पार्टी की ही सरकार है और इसके वर्तमान अध्यक्ष जयप्रकाश नड्डा हैं, तो ये ध्यान रखना है आपको। तो ये सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं आपके एग्जाम के दृष्टि से, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अनुसार दुनिया के सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम कौन बना है? तो बैठने के आधार पर जो है, सीटिंग व्यवस्था के आधार पर देखा जाए तो दुनिया के सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम जो है कौन बना है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एक number Birsa Munda Munda stadium. Birsa Munda stadium Odisha के, के अंदर है। यही आपका अंतर, इसी ही अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के द्वारा जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम घोषित किया गया है, ध्यान रखेंगे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। अगला है कि भारत ने वनडे इतिहास का सबसे बड़ा जीत दर्ज किया किसे हराकर? तो पिछले सप्ताह में हम लोग देखे कि भारत के द्वारा जो है रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड बनाया गया। भारत ने जो है वो वनडे के इतिहास में सबसे बड़ा जीत दर्ज किया किसे हराकर? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एक नंबर श्रीलंका। श्रीलंका को हराया भारत ने जो है वो 317 रन से, ध्यान रखेंगे। 390 रन की लक्ष्य दिया था भारत ने, जिसमें श्रीलंका जो है वो तिहत्तर रन पे ऑल आउट हो गए और इस तरह से भारत 317 रन से जो है जीत दर्ज किया, जो कि न्यूजीलैंड का रिकॉर्ड तोड़ा। न्यूजीलैंड ने 290 रनों से जो है वो आयरलैंड को हराकर सबसे बड़ा जो है वो जीत दर्ज किया था, लेकिन यह रिकॉर्ड को भारत ने श्रीलंका को हराकर तोड़ दिया और सबसे जो है वो ज़्यादा रन से जीत दर्ज करने का इतिहास अपना नाम, इतिहास में अपना नाम दर्ज किया भारत ने। तो ये पॉइंट को ध्यान रखेंगे। और बाकी तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी जो है क्रिकेट से रिलेटेड अगर जो कोई भी क्वेश्चन है आप एग्जाम में नहीं छोड़ सकते हैं, क्योंकि आप सभी जो है वो क्रिकेट के तो आदी हैं, तो इसलिए बिल्कुल छोड़ना भी नहीं चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि पोंगल किस राज्य में मनाया जाने वाली त्यौहार है? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। हाल ही में जो है 15 से 18 जनवरी के बीच पोंगल किस राज्य में मनाया गया? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। उम्मीद करता हूँ कि इसका आंसर आप सभी लोग सही करेंगे। इसका आंसर एक नंबर तमिलनाडु हो जाएगा। पोंगल तमिलनाडु के प्रमुख त्यौहार है, ध्यान रखना है, जिसका 15 से 18 जनवरी के बीच आयोजन किया गया।
अगला क्वेश्चन है कि ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में भारत की रैंकिंग क्या है? तो अभी जो है वो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में जो है भारत की रैंकिंग जारी किया गया, जिसमें भारत की रैंकिंग क्या है, एक, दो, तीन या फिर चार। तो ध्यान रखेंगे इसमें भारत की रैंकिंग फोर्थ है, ये ध्यान रखना है आपको। इसमें देखे थे कि आपका जो है वो पहले स्थान पे अमेरिका, जिसने zero point seven two one, zero point zero seven two one point के साथ जो है वो नंबर वन पे था, वही सेकंड पे रसिया, थर्ड पे चाइना और फोर्थ पे इंडिया। इसमें जितना जिसका जो है रेटिंग कम होगा वही ज़्यादा बेहतर होगा। तो देखिए कि जो है zero point seven two one और इसका भारत का zero point one two one four है, तो जिसका जितना कम होगा वही उतना मजबूत होंगे और भारत का रैंक फोर्थ है, तो ध्यान रखना है आप सभी को। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में हाल ही में राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो स्वास्थ्य प्राधिकरण के निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, इसका आंसर आप सभी कमेंट करें। डॉक्टर इंदुभूषण, मुकेश कुमार, रोहित कुमार या प्रवीण शर्मा। तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के निदेशक के रूप में अभी हाल ही में प्रवीण शर्मा को नियुक्त किया गया है, ध्यान रखेंगे। तो इसका आंसर प्रवीण शर्मा हो जाएगा। अगला है कि हाल ही में किस ब्रिटिश भारतीय को freedom of city of London award से सम्मानित किया गया? तो किसे जो है वो किस ब्रिटिश भारतीय को freedom of city of London award से सम्मानित किया गया है? तो ध्यान रखेंगे यह अवार्ड जो है वो आपका डी नंबर मनीष तिवारी को प्रदान किया गया है, सम्मानित किया गया इस अवार्ड से। तो ध्यान रखेंगे मनीष तिवारी इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत के जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत भारत में पहले ग्लोबल टूरिज्म समिट का आयोजन 10 से 12 अप्रैल के बीच कहाँ की जाएगी? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये भी, इसका आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में करें कि भारत के जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत भारत के पहले ग्लोबल टूरिज्म समिट का आयोजन 10 से 12 अप्रैल के बीच कहाँ किया जाएगा? ऑप्शन नंबर एक है मुंबई, सेकंड है दिल्ली, थर्ड है जयपुर, फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा दिल्ली। तो दिल्ली में इसका आयोजन अप्रैल में किया जाएगा, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में मानव सेवा के लिए बहरीन का I S A award किसे प्रदान किया गया है? तो मानव सेवा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि मानव सेवा के लिए जो है वो आपका I S A award किसे प्रदान किया गया है? एक नंबर है संदूक राइट, सेकेंड है मुकेश कुमार, थर्ड है रोहित कुमार, डी नंबर है प्रवीण शर्मा। तो यह पुरस्कार डॉक्टर संदूक राउट रुइट को प्रदान किया गया, ध्यान रखेंगे। तो इसका आंसर आपका एक नंबर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग का सभी क्वेश्चन जो है सही ढंग से रिकॉल हो रहा होगा और इसी तरह से आप सभी रिकॉल करते भी रहें। अगला क्वेश्चन है कि किस कंपनी ने वर्ष 2022-23 के लिए वार्षिक प्रदर्शन लक्ष्य निर्धारित करने के लिए नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? ऑप्शन नंबर एक है इरेडा, सेकंड है गेल, थर्ड है सेल, डी इन कोल इंडिया। तो यह ज्ञापन पर हस्ताक्षर जो है इरेडा के साथ किया गया, तो ध्यान रखेंगे इसका आंसर इरेडा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2023 के लिए भारत को ग्लोबल लेवल पर दूसरी रैंक प्राप्त हुआ, तो किस भारतीय को जो है दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है? ऑप्शन नंबर एक है जेनसेन हुआंग, सेकेंड है मुकेश अंबानी, थर्ड है गौतम अडानी, डी है सुनील शर्मा, सुनील भारती। तो इसमें जो है सेकेंड स्थान पर मुकेश अंबानी रहे, जो कि एशिया में या भारत में प्रथम रहे। वही विश्व में जो है प्रथम स्थान पर जेनसेन हुआंग रहे, जो कि अमेरिका के हैं, तो ये ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है कि कौन सी कंपनी रेल वायर ग्राहकों के लिए इंटरनेट प्रोटोकॉल टेलीविजन सर्विस 26 जनवरी को लॉन्च करेगी? तो किस कंपनी रेल वायर ग्राहकों के लिए जो है वो इंटरनेट प्रोटोकॉल टेलीविजन सर्विस 26 जनवरी से लॉन्च करेगी? तो ऑप्शन नंबर एक है आपका रेलटेल, सेकेंड है बीएसएनएल, थर्ड है जियो, फोर्थ है एयरटेल। तो यह जो है वो रेलटेल के द्वारा लॉन्च किया जाएगा, तो ध्यान रखेंगे रेलटेल इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स यानी कि एनडीआरएफ की स्थापना दिवस कब मनाई गई? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। एनडीआरएफ की स्थापना 2006 ईस्वी में की गई थी और इसकी स्थापना दिवस कब मनाई जाती है? तो इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा, हर वर्ष 19 जनवरी को एनडीआरएफ स्थापना दिवस मनाई जाती है। इसकी स्थापना 2006 ईस्वी में हुआ था, ध्यान रखना है आप सभी को। इससे रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। इसकी स्थापना जो है वो 2006 में हुआ था, मुख्यालय नई दिल्ली में है, हेड अभी अतुल करवाल हैं और इसका मोटो आपदा सेवा सदैव है। यहाँ देख सकते हैं कि इसका जो है वो मोटो आपदा सेवा सदैव है, तो ध्यान रखिएगा आप सभी, आपके एग्जाम के दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है ये सारे। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में जेसिंडा अर्डर्न अपने पद से इस्तीफा देने की घोषणा की, किस देश की पीएम है? तो जेसिंडा अर्डर्न ने अपने पद से इस्तीफा देने की घोषणा कर दिया है। इन ये किस देश की पीएम है? तो आप देख सकती हैं, देख सकते हैं फोटो में कि हमारे प्रधानमंत्री मोदी के साथ जो है हैंडशेक कर रही हैं और इन्होंने अपने पद से इस्तीफा देने की घोषणा की है। तो ऑप्शन नंबर एक है वियतनाम, सेकेंड है गुयाना, थर्ड है सूरीनाम और डी है न्यूजीलैंड। तो न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री हैं, ध्यान रखना है, न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री, और इन्होंने अपना घोषणा किया है कि हम जो है अगले महीने अपने पद से इस्तीफा दे देंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन है, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इंडिया की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि अभी जो है गाम्बिया के उपराष्ट्रपति जिनका भारत में निधन हो गया, तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बीमार चल रहे थे, भारत में आए थे और इनका निधन हो गया है, तो ये इनका नाम क्या है? तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन नंबर एक है बदारा अली जूफ, सेकेंड है सुलेमान ख्वाजा, इनमें से कोई नहीं। तो इनका नाम है, ध्यान रखेंगे, बदारा अली जूफ। बदारा अली जूफ का हाल ही में जो है भारत दौरा पे आए थे और इनका निधन हो गया है। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी का आंसर सही होगा। सभी लोग कमेंट करें, जितने लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग प्रत्येक आंसर का कमेंट करें। अगला क्वेश्चन है कि केन बेतवा लिंक परियोजना की संचालन की तीसरी बैठक नई दिल्ली में, तो ये क्वेश्चन तो यही हुआ कि नई दिल्ली में संपन्न हुआ, ये किस प्रकार, किस राज्य की साझा प्रोजेक्ट है? तो ऑप्शन नंबर एक है एमपी यूपी, सेकेंड है एमपी गुजरात, थर्ड है यूपी बिहार, तो इनमें से कोई नहीं। तो यह मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के एक साझा प्रोजेक्ट है, ध्यान रखना है। तो इसकी तीसरी बैठक नई दिल्ली में संपन्न हुई है, ध्यान रखना है।
ने, अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस कंपनी ने भारत में गर्ल्स फॉर टेक स्टेम पहल की दूसरे फ़ेज़ की शुरुआत की गई है? तो ध्यान रखेंगे कि किस कंपनी ने, ऑप्शन नंबर एक है मास्टर कार्ड, सेकेंड है पेटीएम, थर्ड है रिलायंस इंडस्ट्रीज और फोर्थ है टाटा। तो यह दूसरे फ़ेज़ की शुरुआत जो है मास्टर कार्ड के द्वारा किया गया है, ध्यान रखना है मास्टर कार्ड इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले सबसे युवा बल्लेबाज कौन बने? तो <clears throat> पीछे भी हम लोग देखें सबसे युवा बल्लेबाज ईशान किशन के रिकॉर्ड तोड़े हैं, वो कौन है? तो इसका आंसर जो है शुभमन गिल हो जाएगा। शुभमन गिल के द्वारा दोहरा शतक लगाया गया, जो कि पांचवें भारतीय बने हैं और सबसे युवा बल्लेबाज बने हैं, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में छत्तीसगढ़, राजस्थान और पंजाब के बाद किस राज्य ने सरकारी कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना ओपीएस शुरू किया है? तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी इसका सही आंसर करेंगे। छत्तीसगढ़, राजस्थान और पंजाब, ध्यान रखेंगे। इसके बाद जो है कौन सा राज्य है जिसने शुरू किया है? तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन नंबर एक है बिहार, सेकेंड है हिमाचल प्रदेश, थर्ड है गोवा, डी अरुणाचल प्रदेश। तो यह जो है आपका हिमाचल प्रदेश में ओपीएस को लागू किया गया है, ध्यान रखेंगे, जिसके वर्तमान में अभी नए मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू बने हैं, तो वहीं पे ओपीएस को लागू किया गया है। तो ध्यान रखेंगे छत्तीसगढ़, राजस्थान, उसके बाद पंजाब और अब हिमाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन है कि भारत की पहला three X platform wind turbine generator किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो ध्यान रखेंगे कि three X platform wind turbine generator किस राज्य में स्थापित किया गया? ऑप्शन नंबर एक है Rajasthan, second Karnataka, third Uttar Pradesh, fourth जो है मध्य प्रदेश। तो इसकी जो है ये स्थापित किया गया है, ध्यान रखेंगे मध्य प्रदेश के अंदर, तो इसका आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। तो आज आपके लिए कुल इक्यावन प्रश्न थे, दो चार पॉइंट है जो कि न्यूज एनालिसिस में हम लोग देखे थे, उसको भी आप सभी रिकॉल कर लें ताकि आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन अगर एग्जाम में पूछे तो ना छूटे, तो ये भी आप देख लें। News analysis of the day में देखे थे कि नीति आयोग का जो है एक रिपोर्ट 2022 में आई थी, तो इसमें जो है वो डिस्ट्रिक्ट रैंकिंग दिया गया था, जिसमें पहले स्थान पे जो है देखे थे कि झारखंड के लोहरदगा था और सेकंड पे राजस्थान के जैसलमेर और तीसरा पे भी झारखंड के हजारीबाग, चौथे पर जो है हरियाणा के मेवात और पांचवें पर झारखंड के बोकारो, जिसमें टॉप फाइव में देखे थे कि झारखंड के तीन जिला आए थे। तो ये ध्यान रखेंगे। नीति आयोग की स्थापना एक जनवरी 2015 को योजना आयोग का स्थान लिया था। अध्यक्ष प्रधानमंत्री मोदी, उपाध्यक्ष सुमन बेरी और डी परमेश्वरम अय्यर हैं, तो ध्यान रखेंगे इस ये आपका जो है काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन जो है वो न्यूज एनालिसिस में काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था। देश के अंदर जो है बहुत दुर्भाग्यपूर्ण घटना देखने के लिए मिला कि जो है वो कुश्ती संघ के जो अध्यक्ष है बृजभूषण, उन पे जो है शोषण का आरोप लगा है कि जो है जो भी हमारे देश के कुश्ती संघ के खिलाड़ी हैं उनके साथ जो है यौन उत्पीड़न का मामला आया है, जो कि बहुत गंभीर घटना है। ऐसे जो है हमारे देश के लोगों को नहीं करना चाहिए। देश की जो है वो जो बेटी देश के देश का नाम कर रही है, उन्हीं के साथ इस तरह के व्यवहार शोभा नहीं देती है। तो इस तरह के मामला सामने आया जो कि विनेश फोगाट के द्वारा जो है वो कहा गया और इस तरह से जो है इसके लेकर जो है सरकार भी काफ़ी एक्शन में आई और जो है वो गृह मंत्रालय तक भी एक्शन में आई थी। तो देश के खिलाड़ियों के साथ इस तरह की व्यवहार कुश्ती संघ के अध्यक्ष जो बृजभूषण है उनके खिलाफ किया गया, जो कि काफ़ी जो है गंभीर मुद्दा था और दुर्भाग्यपूर्ण घटना थी। अगला क्वेश्चन है, तो देखे थे हम लोग कैसे जो है नेपाल के अंदर एक बहुत भयानक घटना घटी थी कि पोखरा के पास सेती नदी के खाई में जो है एक प्लेन क्रैश किया था और इसीलिए वहाँ पर एक दिन का राष्ट्रीय शोक, तो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण घटना घटी थी। सत्तर प्लस लोगों की जो है वो जानें चली गई थी। तो इस तरह से जो है वो बहुत गंभीर घटना देखने के लिए मिली थी। बहत्तर लोग उसमें कुल सवार थे, जिसमें पांच भारतीय भी थे और लगभग जो है वो सभी लोगों की जो है वो मौत हो गई थी। तो देश के नेपाल के अंदर बहुत गंभीर घटना हुई थी, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण। तो इस तरह से जो है वो भयानक घटना देखने के लिए मिला था, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका नेक्स्ट है, आरवीएम काफ़ी चर्चा में रहा था। आरवीएम रिमोट वोटिंग मशीन जो कि आप सभी को बताया गया था पिछले क्लास में, आरवीएम काफ़ी चर्चा में रहा, जो कि जो है ऑफलाइन या ऑनलाइन या ऑफलाइन आवेदन करना होगा इस प्रक्रिया के लिए, खासकर जो भी प्रवासी हैं उनके लिए वोटों के लिए, वोट देने के लिए, वोट प्रतिशत बढ़ाने के लिए आरवीएम का प्रयोग किया, किया जाएगा, जिसके लेकर निर्वाचन आयोग के द्वारा जो है वो बैठक बुलाई गई थी। आप देख सकते हैं निर्वाचन आयोग के द्वारा बैठक बुलाई गई थी। काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट था कि जो है निर्वाचन आयोग सभी पार्टियों को बुलाकर जो है वो बैठक की थी, ताकि जो है वो कहा जाए तो जो है वो जो भी प्रवासी हैं वो लोग अपने पसंद के कैंडिडेट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इसलिए जो है वो आपका बैठक हुआ सभी दल, लेकिन हालांकि फिर जो है वो कुछ विपक्षी दलों के द्वारा जो है वो देखा गया कि जो है इस पे भी इस पे भी क्वेश्चन उठाया गया कि जो है इस तरह का जो है वो मशीन सही नहीं है, लेकिन जो है निर्वाचन आयोग के द्वारा जो है इसके प्रयोग के लिए हरी झंडी दी है। तो ध्यान रखेंगे आरवीएम काफ़ी चर्चा में रहा है, ये भी ध्यान रखना है आपको। और अगला जो है वो हम लोग देखते हैं आरवीएम के बाद अगर देखा जाए तो असेंबली इलेक्शन काफ़ी चर्चा में रहा था, ध्यान रखेंगे। भारत के पूर्वोत्तर राज्य में खासकर तीन राज्यों के अंदर जो है वो आपका असेंबली इलेक्शन भी होने वाला है, ये ध्यान रखना है। तीन पूर्वोत्तर तीन राज्य में जहाँ पे असेंबली इलेक्शन होने वाला है, तो ये भी ध्यान रखना है। त्रिपुरा, नागालैंड और मेघालय, त्रिपुरा, नागालैंड और मेघालय में इलेक्शन होने वाला है, जहाँ पर तीनों राज्यों के विधानसभा सदस्यों की संख्या साठ साठ है, तो ये ध्यान रखना है। तीनों राज्यों में एक ही चरण में चुनाव होंगे, तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसकी घोषणा जो है इलेक्शन कमीशन के द्वारा किया गया। तो ये आज के आपके लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन विथ न्यूज एनालिसिस था। तो आप पिछले वीक में जो कुछ भी आप पढ़े थे, देखे थे, उसको आप यहाँ पे एक बार रिकॉल कर लेंगे।
जब भी आपको समय मिले पीछे की वीडियो को रिकॉल करें, वीकली बार बार देखें, इससे आपका पूरा करंट क्लियर होगा। क्योंकि आप सभी कहते हैं कि एग्जाम में सर जो है इतना पुराना क्वेश्चन आ रहा है, इतना पीछे से आ रहा है, तो बिल्कुल एग्जाम में कुछ भी दे सकता है। इसलिए आप सभी जो है वो डेली के CURRENT AFFAIRS देखें और पिछले करंट को रिकॉल करें, इससे आपको एग्जाम में कभी भी जो है वो आपको प्रॉब्लम नहीं होगा, आप बेहतर कर सकते हैं। तो इस तरह से उम्मीद करता हूँ कि आप सभी समझ रहे होंगे और सभी का करंट बेहतर हो रहा होगा। तो बिल्कुल आप सभी पीछे की वीडियो देखते रहें। तो आज यहीं तक, फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। इस बीच आप सभी क्लास को शेयर करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को।